रानीश्वर धानक छेतर के ताल डंगाल पंचाथ के ठाका जोड गाओं में आज शनिवार को ग्रामिनों ने अवैद बालू रदिदू ट्रक को पकड़ कर रानीश्वर धानक के हवाली कर दिया जिसको लेकर ग्रामिनों में काफिया क्रोश है इस दोरान ग्रामिनों ने कहा कि बालू बड़े बड़े ठेकेदारों को सस्ते दर में उपलब्द कराए जाती है लेकिन हम गरीबों को महंगी दावों में दिया जाता है जो बहुत ही दुखन है मोके पर जलापरीश सदस से लिखन मोर्मू पंचाथ समीधी सदस से महेंदर स सोरेन अबलाश सोरेन रविंदर मिर्धा और सजनलाल मिर्धा रविशंकर मिर्धा नेल पाल राजकुमार और गोराई सहीत अन्य ग्रामिन मोजूद रहे ग्रामिनों कारोप आरियो विभाग से है कि सडक नर्मार हेथू बालू अवेद खफाया जा रहा है शिकारपाड़ अब लगाए और यहां पर देखिया और यह टक्टर लगा हुआ है और यह टक्टर इसी तरह 20-25 ट्र दिन भर में आके यहां डंपिंग करता है और इसके बाद राद बर में हाइबा से लोट करके फिर दुसरा जगाया असाधीपुर में किदर काम चड़ना पता नहीं अजब भी हम ड्रावर से पूछते हैं तो बोलता है कि मास्टर सिंग का है अब पता नहीं मास्टर सिंग पता नहीं परधान मंत्री है कि क्या है ले अब परवस्ट इसका हुआ अगे देखिए हम जो आना सीयों को भी फॉंड किये सियों फॉंड नहीं उठाया अब थाना परवारी को भी फॉंड किये वह भी नहीं उठाया अड्रावर को पूछते हैं तो बोलता है हमको कुछ नहीं बिगड़ पाएगा हमारा सारा सेटिं फिर समीन लेकिन यहां का जो आस बन रहा है छांव इए बालु allows जानेस के लिए अब notes बनाने के लिए मना से यहां बालु कहा से संजानी तो अहां कहा से मिल रहा है तो है यही तो है अब लोग गावला केको के ट्रेक्टर पगड़े हैं यहां उटाव मुठी दो ट्रेक्टर पगड़े हैं आवें तुसरी यहां बालू 25 गाड़ी यहां इक किया है क्या नाम हो आपको डंपिंग क्या मेरा महंद स्वरान पंचा समीज तालडगम पंचाज